हाई फ्रेंड्स मैं हुआ कासरजक और आप देख रहे हैं बॉलिवुड को जानो जैसा कि आप सब जानते हैं कि वरुन धवन और सारा अली खान की कूली नंबर वन 25 दिसंबर को Amazon Prime विडियो पर रिलीज होने वाली है इस फिल्म को डिरेक्ट किया है वरुन धवन के पिता देविड धवन ने ये फिल्म रीमेक है 1995 में आई फिल्म कूली नंबर वन का जिसमें गोविंदा और करिश्मा कपूर लीड रोल में थे जहां करिश्मा कपूर इस फिल्म की प्रमोशन बहुत जोर शोर से कर रही है वहीं गोविंदा वरुन धवन स्टारर इस फिल्म को प्रमोट नहीं कर रहा है सूत्रो की माने तो इसका कारण है गोविंदा और डेविड धवन के बीच के रिस्ते की खटास गोविन्दा और देविड धवन ने साथ में काफी फिल्में की है और बहुत बड़े-बड़े हिट्स फिल्म इंडस्ट्री को दिये हैं जब गोविन्दा के करियर का ग्राफ डाउन होने लगा तो डेविड धवन ने भी उनसे मूँ मोड लिया वो गोविन्दा के फोन तक को नहीं रिसीव करने लगे और इस तरह दोनों की रिष्टे की बीच दरार पड़ती गई और अब जब डेविड धवन कूली नमबर वन की रीमेक लेकर आये है तब इस फिल्म के ओरिजिनल हीरो गोविन्दा ही इसे प्रमोट नहीं कर रहा है खेर अब देखना यहीं है कि वरुन धवन और सारा अली खान स्टारर कूली नमबर वन फिल्म वाक्स ओफिस पर क्या कमाल दिखा पाती है तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया तुसे लाइक और शेयर जरूर करें फ्रेंड्स फिर मिलते हम लोग एक नए वीडियो के साथ जिसमें आपको बॉली वुड के अपडेट मिलेगी बॉलिवुड से related news मिलेगी बॉलिवुड में क्या चल रहा है जाननों को मिलेगा तब तब के लिए बाबाई